हेलो दोस्तों, Gaytri ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बनाएंगे मात्र 20 मिनट में malaicake। दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा, बिल्कुल रुई जैसा सॉफ्ट बनेगा और साथ में दोस्तों ये रसीला भी बनेगा। इस पे हम डालेंगे थोड़ी सी rabdi और दोस्तों इसको चलिए हम फटाफट काटते हैं। देख सकते हैं दोस्तों काटने में कितना ज़्यादा सॉफ्ट कट रहा है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, बिल्कुल रुई जैसा, एकदम बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली रेसिपी है। तो चलिए पूरी रेसिपी को हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर फोर्थ कप ले लेना है refined oil। अब इसी के साथ हम ले लेंगे वन फोर्थ कप dahi। अब dahi को अच्छे से तेल के साथ मतलब ऑयल के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। चलिए इसको थोड़ा सा ही मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे वन बटे मतलब आधा कप sugar Powder। अब sugar Powder और ऑयल dahi को अच्छे से बढ़िया से फेंट लेंगे। हल्का सा क्रीमी सा टेक्सचर जब इसका आ जाएगा तब हम इसमें थोड़ी से ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिलाएंगे। तो सबसे पहले हम ले लेंगे एक छन्नी और इसमें हम डाल देंगे 1 Cup maida। तो चलिए टोटल हमने इसमें 1 Cup maida डाला है। अब इसी के साथ 1 tablespoon इसमें हम डाल देंगे baking powder। अब इसका आधा मतलब वन बटे टू tablespoon baking soda। अब इसको बढ़िया से डाल के अच्छे से छान देंगे। चलिए इसको बढ़िया से छान देंगे। जब भी आप केक बना रहे हैं तो उसके लिए पहले चीज़ों को ना छान के लिए, छान के लेने से क्या होगा, सारी चीज़ें फाइन हो जाती हैं, जो हमारी मिक्सर में गुठलियाँ होती हैं वो भी हट जाती हैं। साथ में मैंने इसमें डाल दिया है 1 Cup टोटल दूध। ये उबला हुआ रूम टेम्परेचर पे दूध है। अब इन सारी चीज़ों को बढ़िया से अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक एक क्रीम सा एकदम स्मूथ सा बैटर नहीं बन जाता है। चलिए इसको बढ़िया से लगातार चलाते हुए बढ़िया से इस तरह से हम फेंट लेते हैं। तो दोस्तों बैटर अभी हमें थोड़ा सा पतला लग रहा है तो इसमें 2 चम्मच हम डाल देंगे maida। आप यहाँ पर maida छान कर भी डाल सकते हैं, मैंने ऐसे ही डाल दिया। अच्छे से मिक्स कर देंगे तो ये बढ़िया से सारी चीज़ों के साथ मिक्स हो जाएगा। चलिए इसको थोड़ा सा मैंने बिना छाने डाला है तो टाइम लगेगा इसको फेंटने में। इसको इस तरह से बढ़िया से जल्दी जल्दी से घुमाते हुए इसको फेंट लीजिए। अगर आपके पास विस्कर नहीं है तो मैदे को ऐसे नहीं डालना है, फिर तो अगर दोबारा से डाल रहे maida तो फिर छन्नी से ही डालें। ये देखिए इस तरह का हमारा ये बैटर बन चुका है। मैं आपको एक बार चम्मच से गिरा कर दिखा देती हूँ। ये देखिए एकदम स्मूथ सा बैटर बन चुका है। अब हमने यहाँ पर ले लेना है एक मोल्ड। दोस्तों मैंने कांच का मोल्ड लिया है, आप इसकी जगह कोई भी केक टिन वगैरह जो भी आपके पास है, नहीं घर में कोई भी कटोरी वगैरह हो, आप उसमें भी बना सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई गैस पे चढ़ा लेंगे, क्योंकि केक को हम बेक नहीं करेंगे, स्टीम करेंगे। तो यहाँ पर 1.5 ग्लास मैंने कढ़ाई में पानी डाल दिया है। अब पानी को बढ़िया से उबलने देंगे। स्टैंड इस तरह से लगा देंगे, नहीं तो आप कोई भी कटोरी या प्लेट रख दीजिए और पानी उबल जाए तब हम इसमें रख देंगे मोल्ड को।
अब बस इसको हम ढक देंगे और ढक के टोटल हम 20 मिनट तक इसको पकने देंगे। आँच को हम मीडियम कर देंगे। मीडियम आँच पे हम केक को 20 मिनट तक पकाएँगे। चलिए, अब हम यहाँ पर बना लेंगे रबड़ी। तो इसके लिए मैं ले लूँगी दो कप दूध। पहले मैंने एक कप डाला, दूसरा ये एक कप है। तो टोटल दो कप दूध हो चुका है। साथ में हम डाल देंगे आधा कप मिल्क पाउडर। अब इसको बढ़िया से अच्छे से हम इस तरह से पेस्ट बना देंगे। अच्छे से विस्कर से चलाते हुए करछी या चम्मच से किसी चीज़ से। तो हमने केक को दूसरे वाले चूल्हे पे कर दिया है। अब इस पे हम बनाएँगे फटाफट रबड़ी। जब तक हमारा केक उधर स्टीम हो रहा है, तब तक हमारी रबड़ी भी बन जाएगी। तो टोटल हमको बनाने में 20 मिनट ही लगा है। दोनों चीज़ों को मैंने साथ में बनाया है दोस्तों। अब बस इसमें मैंने दो से तीन चम्मच शुगर पाउडर डाल दिया, क्योंकि हमने केक में भी चीनी डाली थी और ये केसर वाला दूध मैंने गर्म दूध में केसर जो है डाल दिया। थोड़ा सा मैंने एक चुटकी food colour, lemon food colour भी डाला था। हल्का सा ही फ़ूड कलर डालना है, बहुत ज़्यादा अगर आप नहीं डालना चाहते तो फ़ूड कलर स्किप कर सकते हैं। और दोस्तों ये देखिए हमारी रबड़ी बढ़िया से बन चुकी है, इसको हम थोड़ा सा और पका लेंगे। तो बस इतना ही पकाएँगे, थोड़ा सा पतला ही रखेंगे। अभी जैसे जैसे ये रबड़ी ठंडी होगी वैसे वैसे थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी, तो हमें ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं चाहिए। और 20 मिनट हो चुके हैं दोस्तों, पूरे घड़ी के देखे 20 मिनट में देख सकते हैं दोस्तों केक कितनी बढ़िया से स्टीम हो चुका है। इस तरह से कोई भी टूथपिक या फॉग वाला चम्मच मैंने डाल के देखा तो एकदम क्लीन निकला है और केक देख कर ही पता चल रहा है कि पूरी तरह से स्टीम हो चुका है। ये देखिए दोस्तों मैंने डेढ़ गिलास पानी भर के डाला था, इतना सा पानी हमारा बच चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसमें जो है एक फॉग लेंगे, नहीं तो आप कोई भी टूथपिक से इसमें इस तरह से छेद कर दीजिए पूरे केक में इस तरह से। इस तरह से करने से दोस्तों क्या होगा, जब हम इस पे रबड़ी डालेंगे तो रबड़ी बहुत ही बढ़िया से अंदर तक केक के चली जाएगी। तो इधर रबड़ी हमारी जो है ज़्यादा ठंडी हो चुकी है, तो रबड़ी को मैंने हल्का सा गुनगुना होने के लिए गैस पे रख दिया है और केक को भी बढ़िया से ठंडा होने दें। हल्का सा केक भी गुनगुना रहे, मतलब केक भी हल्का सा गर्म रहे और रबड़ी भी थोड़ा सा गर्म कर लें। उसके बाद इस पर इस तरह से रबड़ी डाल दें। तो ये देखिए केक पे बढ़िया से रबड़ी डाल दिया है। इस तरह से ऊपर का थोड़ा सा निकल रहा है तो हम इस तरह से हटा देंगे केक को। और ये देखिए बीच में हम फिर से रबड़ी को इस तरह से डाल देंगे। बीच में हल्का सा कट कर दिया है तो रबड़ी और बढ़िया से अंदर तक चली जाएगी केक में। और थोड़े से बारीक से पिस्ता और बादाम इस तरह से ऊपर से डेकोरेट कर देंगे। ये देखिए कितने सुंदर हमारे ड्राई फ्रूट लग रहे हैं। और केक को अब हम क्या करेंगे, एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। चलिए ये देखिए मैंने एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था दोस्तों। देख पा रहे हैं कितना बढ़िया हमारा केक और रबड़ी दोनों बढ़िया से सेट हो चुका है। आप लोग देख पा रहे हैं बिल्कुल एकदम बढ़िया से सेट हुआ है और बहुत ही सॉफ्ट बना है दोस्तों। जब हमारे घर में खाया गया तो सबको ये रेसिपी बहुत पसंद आई। आपके भी घर में सबको ये बहुत पसंद आने वाली है दोस्तों। बहुत इजी और फटाफट बनने वाली रेसिपी है दोस्तों, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। दोस्तों जो मैंने केक स्टीम किया था उसमें टोटल 20 मिनट लगे हैं। आपको थोड़ा सा कम या मतलब ज़्यादा भी लग सकता है। आपका केक कितना है, कितनी क्वांटिटी में बना रहे हैं, क्वांटिटी के हिसाब से डिपेंड करता है कि कितना टाइम लगने वाला है। तो टोटल इसको बेक होने में 20 मिनट लगा है। यहाँ पर ऊपर नीचे टाइम का थोड़ा सा हो सकता है। बस इस पर हम थोड़ी सी इस तरह से rabdi डालेंगे दोस्तों और फटाफट इसको चलिए मैं काट कर दिखा देती हूँ कि ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है दोस्तों, ये देखिए काटने से ही पता चल रहा है कि बिल्कुल एकदम रुई जैसा सॉफ्ट, बिल्कुल एकदम मुंह में घुल जाने वाली रेसिपी बनी है। तो दोस्तों इसी तरह से बनाएं, आप लोग भी इसी तरह से एंजॉय करें। दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिले। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। बाय दोस्तों।